हेलो दोस्तों, welcome back. आज के टाइम में भारत में घर बनाना पैसे और टाइम दोनों की इन्वेस्टमेंट काफ़ी होती है। तो इसी प्रॉब्लम को कम करने के लिए भारत सरकार एक ऐसे टेक्नोलॉजी पे काम कर रही है जिसके मदद से घर बनाए नहीं बल्कि घर छापे जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, घर छापे जा सकते हैं। आज के टाइम में भारत में इस टेक्नोलॉजी के मदद से कुछ गिने चुने प्रोजेक्ट्स पे काम चल रही है, जैसे त्वस्ता हाउसिंग और मिलिट्री के कुछ कैंप वगैरह। और इस टेक्नोलॉजी के मदद से भारत सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि अफगानिस्तान में भी घर छाप सकते हैं। ऐसा अफगानिस्तान के गवर्नमेंट की तरफ से ये भी अप्रोच किया गया है। खैर, इस टेक्नोलॉजी का नाम है three D printed housing. Three D printed housing technology actually European country में ऑलरेडी चल रही है। तो आइए जानते हैं क्या है ये three D printed housing technology और ये काम कैसे करती है। Three D printed housing technology का इस्तेमाल यूरोपियन कंट्रीज जैसे नीदरलैंड, अमेरिका और कुछ कंट्रीज काफ़ी पहले से इस्तेमाल कर रही थी। और इसी सब को देखते हुए भारत ने भी इस टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करना शुरू किया और इस बेसिस पे कुछ गिने चुने प्रोजेक्ट्स पे ऑलरेडी काम कर रही है। अब दरअसल इस टेक्नोलॉजी में इस्तेमाल होने वाली जो मेन एलिमेंट है रॉ मटेरियल कंक्रीट, उसे अभी भी भारत दूसरे कंट्रीज से ही इंपोर्ट करती है, क्योंकि इस रॉ मटेरियल को बनाने की जो सीक्रेट टेक्नोलॉजी है वो अभी भी किसी खास गिने चुने देशों के पास ही है। लेकिन अब खबर ये भी आ रहा है कि भारत ने भी इस टेक्नोलॉजी के ऊपर जो रॉ मटेरियल बनाई जाती है इस पे भी काफ़ी हद तक सफलता पा ली है। इंडियन स्टार्टअप बेस्ड स्ट्रेटिफाई ने एम फोर्टी ग्रेड की ऐसे ही रॉ मटेरियल कंक्रीट को तैयार की है, जो कि इंडस्ट्रियल वेस्ट, फाइबर और कुछ केमिकल की मदद से काफ़ी हद तक नॉर्मल रॉ मटेरियल से मजबूत और टिकाऊ बनाया गया है। और इसी टेक्नोलॉजी की मदद से गुवाहाटी आई I T ने जो अभी जी ट्वेंटी में हुए सिक्योरिटी पोस्ट को महज पंद्रह घंटों में बना दिया, जो कि एक सिक्योरिटी पोस्ट को बनाने में सात से दस दिनों का टाइम लगता है, इस टेक्नोलॉजी की मदद से इन्होंने पंद्रह घंटों में तैयार कर दी। मतलब ये टेक्नोलॉजी आज के टाइम में काफ़ी चलन में है और हमें लगता है इन फ्यूचर ये काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी होगी, ताकि हमारे जो हाउसिंग जो कंपटीशन है, हाउसिंग टेक्नोलॉजी को काफ़ी बूस्ट कर, करेगी। भारत के इसी टेक्नोलॉजी को देखते हुए अफगानिस्तान ने भारत सरकार से अपने यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की मदद मांगी है। और अफगानिस्तान किसी भी देश से ज़्यादा भारत पे सबसे ज़्यादा भरोसा करता है और भारत भी समय समय पे अफगानिस्तान की मदद करता रहता है। और इसी टेक्नोलॉजी की मदद से अफगानिस्तान में जो extreme heat weather condition and earthquake prone area है, वहाँ पे सस्ते, टिकाऊ और कम समय में काफ़ी अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार की जा सकती है। और जैसा कि अफगानिस्तान में वेस्ट मटेरियल मैनेजमेंट सिस्टम की भी बहुत सारी कमी है, उस वेस्ट मटेरियल मैनेजमेंट सिस्टम की भी इस टेक्नोलॉजी की मदद से काफ़ी हद तक सही की जा सकती है। और इस मदद से भारत को भी पॉलिटिकली काफ़ी एक्सेस मिलेगा अफगानिस्तान में, ताकि इंडिया अपने अच्छे तरह से इकोनॉमिक बैलेंस कर सके।
तो बस यार आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं और देखते हैं ये टेक्नोलॉजी कहाँ तक डेवलप करती है और आगे समय में इसकी कितनी पहुंच होती है हमारे हाउसिंग इंडस्ट्री में। तो तब तक के लिए हैप्पी होली और मज़े करो।